प्रिये मित्रों जब मन दोदरी बार बार प्रयास करने के बाद भी रावन को नहीं समझा पाई तो फिर आखरी प्रयास किया और कहा कि है प्रानपती आप प्रभु से बहर छोर कर स्री रगुबीर के चर्णों में प्रेम किजिए जिससे मेरा शुहाग न जाए इस प्रसंग में रावन ने कहा कि शत्त ही कभी लोग कहते हैं शंत लोग कहते हैं कि आउरत के हिर्दय में आठ अभुगुन रहते हैं तो उसकी भी हम चर्चा करेंगे कि रावन कौन कौन आठ अभुगुन को बताया तो आई ये कथा को शुरू करते हैं कि अस विचारी शुनू प्रान पती प्रभुशन बैर उभिहाई अप्रीति कराहू रगुबीर पदा मम अही बात न जाई हे प्रान पती सुनिये ऐसा विचार कर प्रभु से बैर छोर कर स्री रगुबीर के चर्णों में प्रेम किजिये जिससे मेरा शुहाग अमर है तो भी हिसानारी बचन सुनिकाना जैसियाराम जै जैहनुमान अहो मोह महिमा बलवाना अनारी शुभाव शत्य सब कहीं जैसियाराम जै जैहनुमान अब गुन आठ सदा उर रहीं जैसियाराम जै जैहनुमान पत्नी के बचन कानों से सुनकर रावन खुब जोर जोर से हसा और बोला अहो मोह मने अज्यान की महिमा बरी बलवान है इस्त्री का सुभाव सब शत्य ही कहते हैं कि उसके हिर्दय में आठ अभुगुन सदा रहते हैं तो क्या क्या आठ अभुगुन है तो साहस अनिर्थ चपलता माया जैसीाराम जै जैनुमान भई अभी बेक असोच्च यादाया जैसीाराम जै जैनुमान अरिपुकर रूप शकलते गावा जैसीाराम जै जैनुमान राबन ने बताया था कि इस्त्रियों के आठ अब उनके बारे में मंदोद्री राबन को समझाती है और उसे राम से जुद्ध करने में रोकती है राबन मंदोद्री को समझाते हुए कहता है कि तुम बहुत भोली हो तुम इस्त्री सुभावबस डर कर ऐसा बोल रही हो शाहस इस्त्रियों में साहस पूरुशों से कई गुना ज़्यादा होता है इसको हम दुस्त्राहस भी कह सकते हैं कई बार इस्त्रियां अपने चमता के बिपरीत दुस्साहस कर बैठती है जिससे उन्हें बाद में पस्ताना परता है दूसरा अनिर्थ अनिर्थ अर्थात जूठ बोलना वैसे तो अपने दैनिक ब्यभार में इस्त्री पुरुश दोनों जूठ बोलते हैं लेकिन जूठ बोलने की प्रविर्ती इस्त्रियों में पुरुशों से कई गुणा पाई जाती है जिसके कारण इस्त्रियों के बात पर लोग कम विश्वास करते हैं चपलता इस्त्रियां सभाब से ही चंचल होती है जिसके कारण वे एक बात पर जादा देर नहीं टिप सकती उनका किसी एक बात पर द्रिधिनिर ने रखपाना इस चंचल सभाब के कारण और सम्भव प्रतित होता है माया इस्त्रियों को शभाब माया भी होता है वो अपना कार्ज सिध करने के लिए कई तरह के माया भी रूप धरती है अपना काम करवाने के लिए अरूठती है प्रलोबं देती है रावन मंदोद्री शे कहता है कि तुम इसी तरह मुझे राम का भै दिखा कर सीता को वापस करने की बात कर रही हो और भै रावन कहता है कि इस्त्रिया शुभाव से डर पोख होती है वो जल्दी भैवीत हो जाती है ज्यादा शाहसी होने के साथ साथ उनके अंदर भैवी बहुत पाया जाता है मंदोद्री तुम एक बंदर के द्वारा लंका में उचल कुद मचा देने से भैवीत होकर राम की संधी की बात कर रही हो अविबेक रावन के कहे अनुसार इस्त्रियां अपने अविबेके के कारण कुछ दुस्साहस भरे कार्ज कर जाती है जिसके बाद उन्हें पच्छताना परता है असौज इस्त्रियों में प्राकिर्तिक रूप से अवपवित्रता जादा होती है इस्त्रियां रजस्वला के कारण और पवित्र बताई गई है और बहुत सी इस्त्रियों की रहने सहने के धंग भी इनके फुहरता को परमानित करते हैं अदाया इस्त्रि को निर्दई बताया गया है रावन के अनुसार इस्त्री में अपने परिवार जनों को छोड़ कर दूसरे जीवन के प्रतिद्या का अभाब पाया जाता है रावन महा ग्यानी था राक्षस जाती होने के बावजूद उसे ग्यान और विबे की कमी नहीं थी अपने राक्षस सोभाब बस उसने राम से द्वेश किया लेकिन अपने परिवार और कुटुम के उद्धार के लिए उसने सदयब नीती और बुद्धी मानी से काम लिया रावन जानता था कि बिभीशन और रावन का उद्धार राम भक्ति से हो सकता है लेकिन समस्त राक्षस जाती सोभाब बस राम विमुक हैं इनका उद्धार राम के हाथों से मरने से ही होगा इसलिए भक्त विभीशन को राम के सरन में जाने दिया और खुद राम से बैर रखा अजानि उप्रिया तोरी चतुराई जैसी आराम जै जै है नुमान यही बिधी कहा हूँ मोरी प्रभूताई जैसी आराम जै जै है नुमान हे प्रिये वह सब यह चराचर बिसो तो सुभाब से ही मेरे बस में तेरी क्रिपा से मुझे अब समझ परा हे प्रिये तेरी चतुराई मैं जान गया तू इस प्रकार मेरी प्रभूता का बखान कर रही है अत्तव बत कही गूढम रिगलो चनी जैसी आराम जै जै है नुमान असमुझत सुखद सुनत भै मोचनी जैसी आराम जै जै है नुमान अमन्दो धरी मन महुआ सठायवू जैसी आराम जै जै है नुमान अपियही काल बश मति भ्रम भयावू जैसी आराम जै जै है नुमान हे मिरिग नैनी तेरी बाते बरी गूढ रहस भरी है समझने पर सुखदेने वाली है और सुनने से भैचुडाने वाली है मन्दो धरी ने मन में असा निश्चे कर लिया कि पती को कालवस मति भ्रम हो गया है इस परकार अज्ञान बस बहुत से बिनोद करते हुए रावन को शवेडा हो गया तब शोभाव से ही निडर और घमंड में अंधा लंकापती सभा में गया फूलाई फरही नबेत फूलाई फरही नबेत जद पीशुदा बरसं ही जलदा अमूर कहिर दैन चेत अजो गुरु मिला ही बिरंची समा यद पी बादल अमरित साजल बरसाते हैं तो भी बेत फूलता फलता नहीं इसी प्रकार चाहे ब्रह्मा के समान भी ग्यानी गुरु मिले तो भी मुर्ख के हिर्दय में ग्यान नहीं होता तो बोलिए जैसिया राम जैसिया राम जै जै हनुमान जैसिया राम जै जै हनुमान संकट कटे मिटे सब पीरा जैसिया राम जै जै हनुमान जो सुमिरे हनुमत बलबीरा जैसिया राम जै जै हनुमान जै जै हनुमान गुसाईं जैसिया राम जै जै हनुमान करणु कृपा गुरुदे बकिनाई जैसिया राम जै जै हनुमान करहु कृपा गुरुदेब कीनाई जैसी आराम जै जै हनुमान करहु कृपा गुरुदेब कीनाई जैसी आराम जै जै हनुमान दीन दयाल बिरदुशंभारी जैसी आराम जै जै हनुमान हरहुनात ममशंकट भारी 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 जैसी आराम जै जै हनुमान एक घरी या दो घरी या दो में पुनियाद अतुलसी संगत साधु की हरै कोटी अपराद सियावर राम चंद्र की जै अयोद्या राम लला की जै प्रिंदावन विहार इलाल की जै पवन शुत हनुमान की जै बलो भाई शब शंतन की जै हर हर महादेब जैसी प्संभोग जै